जरूरी नहीं कि हर टुटा हुआ इंसान रोता हुआ मिले कुछ अपना मुस्कान के पीछे लाको दर्ट चुपए रहता है जीवर के ये दिर्फंग हमेशा याद रखना आनन्द में कभी बचान मत देना ग्रोध में कभी उत्तर मत देना और दोख में कभी लेडर मत देना सुधियोने की चक्कर में पुरा जिन्दगी दुखी रहता है उसी के नाम इंसान है तारे और इंसान में कभी वर्ट नहीं होता दोनों किसी के खुशी के लिए खुद को तोड लेता है दोना गलत नहीं है लेकिन एक ही बजा के लिए बरबा रना भी शही नहीं है अजीब दम है जीने का लोग साफन से जहरा दोकर साफ रहते है और सारा मैल दिल में जमा खर लते है दिल में बुराई रखने से बैत्तर नाराजिया जाहिर कर दीजी क्या वा जो हम किसी के दिल में नहीं दड़कते, आपकों में तो बहुतों की खटकते ही, महापथ की आखरी इस जीस में है, जीस मिल जाये तो महापथ खाए, जिनका वगत खराबे उनका साथ जरूर देना, मगर जिनका नियत खराबे उनसे दोड़ रहना ही बेटर होता है, इंसान द नाम सर्ग्यों, लिवास कवर, और मकान शमसान, जिन्दगी में एक बाथ हमेशा याद रहना, लोग तब ही आप प्रियाद करता है, जब अखकोत पहला होता है, इतना बड़ा सप्ना होगी, उतने बड़ी तकलिफ होगी, और जितने बड़ी तकलिफ होगी, उतने बड़ पर यह मुझे मुझे पर उंगले उटाने वाले लोग बहुत अच्छा लगते हैं क्योंकि वो दोट के बारे में कम और मेरा बारे में ज्यादा सुचता है मैंने कभी भी किसी आपने को खुद से दूर नहीं किया बस जिसका जितना दिल बाता गया वो खुद हमसे दूर होते गया जिन्दगी ने मेरे मर्ज का एक बड़िया हिलाज बताया ओक्त को दावा कहा और मतलबी से परहेश बताया किसी की आदध तखनी ओ तो उसे हिज्जो तो और किसी की पित्वत तखनी ओ तो उसे आजा दी दो कितना मुश्कल होता है उस शाक्स को मना जो नाराज बिना हो और बात बिना कर बड़े अजीब दुनिया के मेले दिखती तो बेड है पर चलता साथ अकेला इज्जन क्या करता हो देहनों की वर्ट नहीं दिखाता कि अपनों हो या केरों की जिंदिगी में कभी किसी का दिल ना दुखर क्योंकि एक ऐसा दिल आपके बास भी इनसान एक कालम से अकेला हो जाता है जोग वो अपनों की किने की सला केरू से लेता है इरेदू पर अला है तो अंदेर का हिंतेजार है जोप में तू ठाश के टुके भी चमकने लगते है और बितने के बाद अक्सर ये एहसास होता है जो ठूट गया लमगा वोही बेहतर था जो लोग गौम में भी मुस्कुरा सकते है वो दुनिया की हर चीज़ परदाश कर सकता है और अच्चा है तो आपकी हजारों गल्टिया मजाक लगती है अगर और बुरा है तो आपका एक मजाक भी हजार गल्टिया के परावर होता है बस धिल जितने की मकसाद रखिए क्योंकि दुनिया जित कर सिकंदर भिखालिया गय थे कभी भी किसी दूसरे के बोली वही बात को सुनकर किसी को गलत न समझे समझदार वही होता है जो पात की दाख तक चाता है और उसे समझता है और सफन ता एक चुनोती है उसे सुईकार करो क्या कमी रेखे उसे देखो और सुधार करो जब तक ना मिले सफल निन चेंद कुद द्याग तुम संगर्स की मदान की छुड़कर मत परगोत। कुछ किये बिना जज़कार नहीं होती पुशिश करने वालों अभी हार नहीं होती यदि दिल में लगी आग तो शेयर कीजी अगली वीडियो में फिर मिलते हैं साइनिंग मोग वी के मोटिवेशन